कुल्लू जिला के चंडीगढ़ मनाली राष्ट्रीय उच्च मार्ग पर बुधवार रात रायसन के समीप तेज रफ्तार वैन खड़े ट्रक से जा टकराई, जिसमें दो लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल की नाजुक हालत को देखते हुए उसे पीजीआई चंडीगढ़ रेफर किया गया। कुल्लू के रायसन के समीप वैन और ट्रक के बीच हुई भिड़ंत में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल की गंभीर हालत को देखते हुए चंडीगढ़ पीजीआई रेफर कर दिया गया है। वहीं प्रशासन की तरफ से मृतक के परिजनों को दस दस हजार रुपए फौरी राहत के तौर पर दिए गए हैं। वहीं गंभीर घायल को पांच हजार रुपए की फौरी राहत दी गई है। दोनों मृतकों का क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू में पोस्टमार्टम किया गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। मृतकों की पहचान आसाम के 22 वर्षीय अमित और 18 वर्षीय मिलन के रूप में हुई है, जबकि घायल हरीश भी आसाम का ही रहने वाला है। स्थानीय ठेकेदार अमरचंद ने सिटी चैनल से बात करते हुए बताया कि उनके पास आसाम के मजदूर काम करते हैं और बीती रात तीन मजदूर बिना पूछे गाड़ी लेकर रायसन से कुल्लू की तरफ आ रहे थे। तभी रायसन कैच फैक्ट्री के पास सड़क पर खड़े एक ट्रक से वैन जा टकराई, जिसमें दो मजदूरों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से घायल हो गया। उन्होंने कहा कि पुलिस और अग्निशमन विभाग ने कड़ी मशक्कत के बाद गाड़ी के अंदर फंसे दोनों मजदूरों के शवों को बाहर निकाला और क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू पहुंचाया। उन्होंने कहा कि 108 एंबुलेंस न मिलने के कारण घंटों घायल को इंतजार करना पड़ा, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने अपनी गाड़ी में घायल को अस्पताल पहुंचाया। उन्होंने कहा कि सुबह भी चंडीगढ़ के लिए पेड एंबुलेंस में मरीज को भेजा गया। उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से 108 एंबुलेंस की सुविधा लोगों को नहीं मिल रही है। खासकर सड़क हादसे में इमरजेंसी में घायलों को घंटों इंतजार करना पड़ रहा है।
को मैं चंडीगढ़ रेफर किया और यहाँ से एंबुलेंस में भेज दिया, बेटा भेज दिया साथ उनके। मैं अपने तरफ से पूरा और पोस्टमार्टम का प्रक्रिया दो का जो है पोस्टमार्टम का प्रक्रिया चला हुआ है। मैं ट्रक खड़ा था साइड में, साइड तो क्या कह सकते हैं, पर के बाद सड़क में रोड में ट्रक खड़ी थी और वैन जो है ट्रक से टकरा गई और बारिश भी लगी हुई थी रात को, थोड़ा अंधेरा सा भी था, काफ़ी अंधेरा था, बारिश लगी थी, तो शायद इन लड़कों को नज़र ना आया और तिरपाल नीचे उतारा होता ट्रक का, तो इस करके इनका एक्सीडेंट हो गया वहाँ। तो इतना ही नहीं हो गया। छानबीन चल रही है, इन्होंने यहाँ से पूरा रात को इन्होंने पूरा कोऑपरेट किया, पुलिस ने भी आए थे पुलिस टाइम पर और अग्निशमन वाले भी आए थे। अग्निशमन वालों ने और पुलिस वालों ने मिल करके जो शव बाँध में फंसे होते उनको निकाला, निकाल के फिर कुल्लू ले आए। कुल्लू फिर मैं भी साथ ही आया। जो इंजर हुआ था उसको हमने पहले प्राइवेट गाड़ी में भेज दिया था, जो शव थे वो पुलिस की गाड़ी में दोनों शव ले आए यहाँ। फिर अब रात को उसका पूरा किया तो रात को डॉक्टर साहब ने मरीज़ को जो है और को जो है वो चंडीगढ़ को रेफर कर दिया। फिर सुबह एंबुलेंस में मैंने पेड एंबुलेंस में गाड़ी शब, शब, मरीज़ और बेटा, मेरा बेटा और उसका जो एक्सीडेंट हुआ लड़का, उसका पत्नी और उसका एक छोटा भाई, वो तीनों चंडीगढ़ चले गए साथ। नहीं तो फ़ोन तो वहाँ जैसे कैश फैक्ट्री के सुपरवाइजर वगैरह ने किसी ने फ़ोन किया होगा एंबुलेंस को, एंबुलेंस तो आई नहीं। डेड बॉडी भी हम ले आए, मतलब गाड़ियाँ आ गई, एंबुलेंस तो आई नहीं वहाँ।
कुल्लू की पुलिस अधीक्षक शालिनी अग्निहोत्री ने इस घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि रायसन के पास बीती रात तेज रफ्तार वैन खड़े ट्रक के पीछे जा टकराई, जिसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक गंभीर रूप से घायल हो गया है। उन्होंने कहा कि धारा दो सौ उनासी और तीन सौ सैंतीस के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है और पुलिस जाँच कर रही है।
कल शाम को एक मारुति ओमनी वैन जो है वो तीन लोग उसमें सवार थे, जो एक खड़े ट्रक के साथ जाके लग गई, जिसमें तीन व्यक्ति जो हैं एनएचएआई कॉन्ट्रैक्टर की लेबर उसमें शामिल थे। तो उसमें दो व्यक्ति जो है ऑन द स्पॉट उनकी डेथ हुई और एक क्रिटिकली इंजर्ड है जिसको आर एच कुल्लू को भेजा गया था और आज उसको चंडीगढ़ पीजीआई के लिए रेफ़र किया गया है। तो ये रायसन कैच फैक्ट्री के पास का ये हादसा है और जो व्यक्ति अभी क्रिटिकली इंजर्ड है वो पीजीआई में अंडर ट्रीटमेंट है और सिचुएशन अभी भी डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग उसकी क्रिटिकल है। तो व्यक्ति हैं ये तीन, तीनों ही असम के खोनितपुर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं और इसमें से अमित और मिलन की मौके पे ही मौत हुई थी और हरीश जो है वो भी अंडर ट्रीटमेंट है।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।